हे दोस्तो आप चार तरीकों से पैसे कमा सकते हो normal sense में पहला job करके दूसरा self-employed होके मतलब अपना खुद का कुछ करके तीसरा एक business create करके या चौता investment करके अब ये चारो तरीकी से आप पैसे कमा सकते हो no doubt लेकिन कितना और कैसे ये एक बहुत important question है जिसके बारे मैं आपको सो करता है वह होते है active source of income मतलब इन में आप तब तक ही पैसे कमा पाओगे जब तक आप खुद काम कर रहे हो अपना time दे रहे हो तब तक काम करना बंद तो फिर पैसे आना भी बंद हो जाएंगे लेकिन दूसरी तरफ दूसरे दो option जो है वह passive income हो सकते हैं मतलब ऐसे तरीके स है वो सबके सब इतने अमीर बने है या तो first business करके या तो second investment करके और यह fact है इसलिए कर आपको भी अमीर बनना है और passive income कमाना सीखना है तो आपके लिए business या investment करना ही सबसे better options है अब business पे कैसे champion बनना है और business related useful videos मैं डालता ही रहता हूँ जो आप यहाँ क्लिक करके या मेरे business playlist में जाके देख सकते हो मैंने link description में दी है लेकिन मैंने investment से related इतनी बाते नहीं की है जो के actual में passive income के लिए बहुत बार business से भी जादा better हो सकता है तो आज हम investing की ही बात करेंगे Warren Buffett जो दुनिया के second richest इंसान है और जो आप बोल सकते हो दुनिया के number one investor है वो बोलते है कि अगर आपको investing के बारे में सीखना है तो उसके लिए the intelligent investor एक best book है जो आपको जरूर पढ़नी चाहिए क्योंकि इखुद की success का बहुत बड़ा credit Buffett ने इसी book को दिया है ये book Benjamin Graham ने ल और ये चीज बहुत ही complicated होती है जिसे समझने के लिए बहुत ज्यादा दिमाग चाहिए या ऐसा कुछ बट Warren Buffett ये नहीं मानते उन्हेंने इस book के starting में ही कुछ points प्रिफेस में बताये हैं जिसमें से सबसे पहली बात यही है कि एक great investor बनने के लिए आपको high IQ या बहुत intelligent होन fundamental points share करूँगा so let's begin अगर आपको एक intelligent investor बनना है तो सबसे पहली चीज जो आपको करनी होगी वो है आपको एक real investor बनना होगा ना कि एक speculator देखो investor और speculator में तीन major difference होते हैं पहला speculator लोग सुनी सुनाई बातों पर excited होके market में जिस stock के दाम बढ़ रहे हैं उसे खरीद लेते हैं बिना उस company के बारे में अच्छे से कुछ जाने जबकि जो real investors होते हैं वो अपने पैसे invest करने से पहले company के बारे में information लेते हैं उस company का thoroughly analyze करते हैं business क्या है पैसे कैसे कमा रही है company और क्या आगे भी ऐसे ही कमा पाएगी या नहीं ये सब अच्छे से analyze करते हैं वो invest करने से पहले दूसरी चीज़, speculator जो होते हैं वो जल्दी से जल्दी बहुत ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हैं, returns चाहते हैं मतलब अगर वो कुछ पैसे डाल रहे हैं किसी stock या business में तो वो ये expect करते हैं कि उन्हें 50% या ऐसे ही बहुत ज़्यादा returns मिले और वो भी एक साल के अंदर य ना कि बहुत ज़्यादा और यहाँ adequate returns कितने exactly होते हैं यह author ने नहीं बताया है बड़ आप usually समझो 11% से 20% returns और अब last तीसरी चीज़, speculator जो होते हैं वो safety of principle के बारे में ज़्यादा नहीं सोचते, principle मतलब वो पैसे जो आप starting में investment में डाल रहे हो, speculator यह ज़्यादा सोचते की safety पर पहले ध्यान रखते हैं, ऐसे नहीं कि वो उन चीजों को खरीद लेते हैं जिनकी value actual में कम है और बस market hype की वज़े से ज़्यादा है, ना ही वो ऐसे stocks खरीदते हैं जो सच में valuable नहीं होते, जिसे उनका principle safe रहता है, और ऐसे ही कुछ reasons की वज़ा से, जो real investors होते हैं वो बहुत पैसे बनाते हैं stocks में, उसे एक investment opportunity समझके, जबकि जो normal speculator लोग होते हैं, वो जुआ समझकर अपने बहुत पैसे इसमें डुबा देते हैं, तो इसलिए be a real investor ना कि speculator, नमबर 2, inflation, जादे तर middle class या lower middle class के लोगों के पास जब थोड़े ज़ादा पैसे आ जाते हैं normal स तो वो उन पैसो को एकदम safe, अलमारी के सबसे अंदर वाले खन में छुपा के रख देते हैं, और कई बार, कई लोग सालों तक उन पैसो को बाहर नहीं निकालते, ये सोचते हुए कि वहाँ उनके पैसे बचे रहेंगे और safe रहेंगे, पर क्या सच में वो पैसे बचे रहत लगता हूँ, आपको मुझपर पूरा भरुसा है, तो आप मुझे वो पैसे दे देते हो, अब बराबर एक साल बात मैं आपको पैसे दे भी देता हूँ, पर उसमें से 8000 रुपे काटके देता हूँ, ये बोलके मैंने तुमारे पैसे safe रखे थे, उसका चार्ज है ये, तो उसकी value एक साल बात समझो, 9000 कम हो गई होगी, इसलिए best यही है कि हम अपने पैसे घर में छुपा के नहीं रखे, बलकि कहीं invest करे, bank कुछ लोगों के लिए ठीक है, पर banks usually बहुत कम returns देते हैं, 6% या उसके आसपास, या और कम, और अगर inflation 6% जादा हो गया उस साल, तो समझ कि अगर आप stocks में थोड़ा अच्छे से research और knowledge लेने के बाद, या बस इस book को पढ़ने के बाद भी invest करोगे, तो आपको उसके returns बहुत जादा अच्छे मिलेंगे, यकीन करो, और एक और बात, बिराए ये book के सारे principle को समझा, आप invest मत करना, क्योंकि loss हो सकता है, Investing में आप दो तरीके से पैसे कमा सकते हो, stocks को उनकी true value से सस्ते में और कम हो जाने पर खरीदने के बाद, या तो फिर stocks को सही time पर खरीद कर और सही time पर बेच कर, अब जो लोग timing के साथ पैसे बनाने की कोशिश करते हैं, वो usually spectators होते हैं, क्योंकि एक intelligent investor ये बात समझता है, कि future credit करना nearly impossible है, आगे कब क्या होगा ये चीज़ पर दाव लगाना बहुत मुश्किल और गलत हो सकता है, जबकि एक बर pricing को ध्यान में रखकर, चीज़े खरीदने पर काफी पैसे बनाए जा सकते हैं, और pricing से कैसे पैसे बना सकते हैं, या आपको market swings की opportunity समझ कर पता चलेगा Warren Buffett ने इस book के start में ही 3 important points mention किये थे, जिस पे हमारे results depend करेंगे, उसमें से पहला point है आपके efforts, दूसरा है आपकी research, और तीसरा है market swings, market swings opportunities होती है पैसे बनाने की, क्योंकि देखो, usually क्या होता है कि जब market अच्छा perform कर रही होती है, तब normal लोग और spectators stocks खरीदने लगते हैं, ता कि उनका loss ना हो, जबकि जो intelligent investors होते हैं, इसका एकदम उल्टा करते हैं, वो stocks तब खरीदते हैं, जब market एकदम down हो रहा होता है, क्योंकि तब ही उन्हें stocks सस्ते में real value से बहुत कम में मिल जाते हैं, जबकि वो चीज़े बेचते तब हैं, जब market में stocks की hype हो जाती है, और सारे shares नहीं बेचना चाहिए, 25% हमेशा hold करना चाहिए, etc, etc, ऐसी बाते, बट general sense में आपको समझ आ गया होगा, कि जब सब profit के पीछे भाग रहे हैं, तब आप शान्त रहो, या फिर बेचो, बट जब सब डर के भाग रहे हो, तब आप खरीदो सस्ते में, लेकिन again, इस book के सारे fundamental सीखने के बाद ही ये सब करो, कि यह वो सब बहुत important बाते हैं, जो नहीं समझना आपको loss दे सकता है, सो अगर आप चाहते हो कि मैं इस book के सारे principles explain करूँ, तो मैं जल्दी ही अपनी website, seeking.in पे podcast स्टार्ट करूँगा, जहां मैं books को detail में, और almost सारे important topics को cover करते हुए समझाऊँगा आपको बाते, वो मैं कब स्टार्ट करूँगा, या आपको मेरे facebook page से पता चल जाएगा, सो आप मुझसे वहाँ जरूर connect करे, मैं वहाँ जादे active भी रहता हूँ, जिसकी link मैंने description और comment में भी दी है, up to end, ये बाते मैंने आपको The Intelligent Investor by Benjamin Graham इस book से बताई है, अगर आपको investing में जरा भी interest है, या interest आ रहा है, तो ये book आप जरूर पढ़े, और ये बस मैं नहीं, बलके Warren Buffett ख को भी miss नहीं करना चाहते, तो आप subscribe करने के बाद, बैल आइकन पर ज़रूर क्लिक करे, तब ही आपको notifications आएंगे, वरना नहीं आएंगे, और मैंने जितने भी viewers है, जो notification आने पर ही वेरे videos देखते हैं, उन सबको एक बहुत बड़ा thank you, and finally, thanks for watching.